Welcome to RJ Vastu. आप सभी को मेरा नमस्कार। आज का हमारा टॉपिक है बच्चों के पढ़ाई से रिलेटेड। क्या आपका बच्चा पढ़ाई में मन नहीं लगा रहा? क्या आपका बच्चा पढ़ता है लेकिन उसे याद नहीं रहता? क्या आपका बच्चा एग्जाम में रिकॉल नहीं कर पाता, लिख नहीं पाता, भूल जाता है? क्या वो पढ़ना तो चाहता है लेकिन फोकस नहीं कर पाता, कंसंट्रेट नहीं कर पाता? तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसा क्यों होता है और ऐसा ना हो इसके लिए क्या करना चाहिए। बच्चों के पढ़ाई से रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट डायरेक्शन है वेस्ट साउथ वेस्ट डायरेक्शन। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, west south west direction south west direction और वेस्ट डायरेक्शन के बीच में पाई जाती है। West south west direction education, knowledge और सेविंग्स की डायरेक्शन है। अगर यहाँ पे टॉयलेट आ जाए तो वो क्या करेगा? वो आपके एजुकेशन और नॉलेज को डिस्पोज ऑफ कर देगा। और क्या-क्या नहीं होना चाहिए इस डायरेक्शन में? तो इस दिशा में kitchen, washing machine, green, brown और रेड कलर नहीं होना चाहिए। अगर टॉयलेट है तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, टॉयलेट के तीनों या चारों तरफ व्हाइट कलर की टेप या आयरन की स्ट्रिप लगा दे। किचन है तो गैस बर्नर के नीचे येलो कलर का पत्थर रख दे, वॉशिंग मशीन के नीचे व्हाइट कलर की मैट डाल दे और एंटी कलर्स को वहां से हटा दे। इस दिशा में हर एक चीज साफ रखनी चाहिए, क्योंकि हर एक के जीवन में पढ़ाई और ज्ञान जरूरी है। ये सब करने से आपकी west south west direction balance हो जाएगी और आपको एजुकेशन में प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब आपका बच्चा पढ़ाई करना चाहता है लेकिन वो फोकस नहीं कर पाता, कंसंट्रेट नहीं कर पाता, तो आपको देखनी है अपने घर की north east direction. North east direction mind की डायरेक्शन है, वो हमारे हेड को रिप्रेजेंट करती है। अगर माइंड सही रहेगा तो ही हम पढ़ाई पर अच्छे से फोकस कर पाएंगे। इसीलिए आपको देखना है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में कहीं लाल या पीला रंग तो नहीं है। यहाँ पर टॉयलेट तो कभी भी नहीं होनी चाहिए। नॉर्थ ईस्ट के टॉयलेट की कोई भी रेमेडी नहीं है, टॉयलेट सीट को हटवाना ही एकमात्र उपाय है। यहाँ पर किचन है तो आप उसे नेक्स्ट डायरेक्शन में शिफ्ट कर सकते हैं और ये डायरेक्शन भी वेस्ट साउथ वेस्ट डायरेक्शन की तरह हमेशा साफ रखनी चाहिए। ज्यादा भारी चीजें या क्लटर नॉर्थ ईस्ट में हमेशा अवॉइड करना चाहिए।
और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आपके बच्चे का ध्यान पढ़ाई से ज़्यादा खेलने में, आ, मोबाइल फोन्स, आ, क्रिकेट या और किसी चीज़ में ज़्यादा लग रहा है तो आपको चेक करना है आपके वेस्ट साउथ वेस्ट डायरेक्शन में कहीं बच्चों के खिलौने, क्रिकेट किट, आ, मोबाइल फ़ोन, आ, ऐसी चीज़ें तो नहीं रखी हुई। अगर है तो उन्हें वहाँ से हटा दे और उनकी जगह पर बुक्स रख दे। ऐसा करने से आप देखेंगे अब आपके बच्चे का ध्यान पढ़ाई में ज़्यादा लग रहा है। ये दोनों डायरेक्शन आप सही कर लेंगे तो आप देखेंगे आपका बच्चा अच्छे से पढ़ने लगा है और उसे याद भी रहने लगा है। और भी इंपॉर्टेंट बातें हैं पढ़ाई से रिलेटेड, जैसे स्टडी टेबल, बच्चे कहाँ पे पढ़ाई करें या उनकी सोने की पोजीशन, डायरेक्शन, इन सब के बारे में हम जानेंगे हमारी अगली वीडियो में। अब आज की वास्तु टिप, अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा अच्छे से पढ़ाई करे, उसका पढ़ाई में मन लगे, तो उसके स्टडी टेबल पर सरस्वती जी की एक छोटी सी मूर्ति ईस्ट फेसिंग करके रख दे। और अगर आपके बच्चे को कोई सब्जेक्ट पढ़ने में ज़्यादा तकलीफ हो रही है तो उस सब्जेक्ट की बुक में एक मोरपंख रख दे। इससे वो कंसंट्रेट कर पाएगा और उसको अच्छे से याद रहने लगेगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Stay happy and healthy. Thank you.